साठ वोटों से Congress की हुई प्रचंड जीत, भारतीय जनता पार्टी की हुई करारी हार। जी आपको बता दें, एक बार फिर हिमाचल की जनता ने रिवाज अपना कायम रखा और Congress को प्रचंड बहुमत के साथ विधानसभा में पहुंचा दिया, यानी Congress की सरकार बनवा दी। लेकिन एक सीट पर Congress ने कांटे की फाइट में महज 60 वोटों के अंतरों से भाजपा को हरा दिया। हालांकि कई ऐसी सीटें हैं जहां पर Congress ने बहुत ही कम वोटों के अंतरों से अपनी जीत दर्ज की है, लेकिन हिमाचल में एकमात्र ऐसा सीट है जहां पर सबसे छोटी जीत Congress ने दर्ज की है। बता दें, हिमाचल की भोरंज विधानसभा सीट पर Congress के प्रत्याशी सुरेश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को हराते हुए 60 वोटों के अंतरों से जीत दर्ज की है। भोरंज विधानसभा सीट पर Congress के प्रत्याशी सुरेश कुमार को कुल चौबीस हजार सात सौ उन्यासी वोट मिले, जबकि भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी को चौबीस हजार सात सौ उन्नीस वोट मिले। वोट प्रतिशत की बात करें तो BJP को तैतालीस दशमलव जीरो पाँच परसेंट वोट शेयर मिले और Congress प्रत्याशी को तैतालीस दशमलव एक छह प्रतिशत वोट शेयर मिले। वोट शेयर में अंतर देखें तो Congress महज 0.09 परसेंट वोट से भाजपा के प्रत्याशी को हराया है। हालांकि इसके अलावा Congress ने सोमनाथ विधानसभा सीट पर भी भारतीय जनता पार्टी प्रत्याशी को 922 वोटों के अंतरों से हराया। वहीं भारतीय जनता पार्टी ने भी बहुत ही छोटी जीत दर्ज की। जी हां, भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी रणधीर शर्मा को श्री नैना देवी जी विधानसभा सीट पर एक सौ इकहत्तर वोटों के अंतरों से जीत मिली। वहीं इसी प्रकार लाहौल स्पीति विधानसभा सीट पर भी Congress को 1616 वोटों से जीत मिली। वहीं नाहन विधानसभा सीट पर भी Congress को एक हजार छह सौ उनतालीस वोटों के अंतरों से महज जीत मिली है। वहीं रामपुर विधानसभा सीट पर भी Congress को महज पाँच सौ सड़सठ वोटों के अंतरों से जीत मिली। सिलई विधानसभा सीट पर भी Congress को महज तीन सौ बयासी वोटों के अंतरों से जीत मिली है। लेकिन इस बार हिमाचल विधानसभा चुनाव में सबसे छोटी जीत दर्ज करने का रिकॉर्ड भोरंज विधानसभा सीट पर बना है। यह रिकॉर्ड Congress के सुरेश कुमार ने बना दिया है। हालांकि अब Congress हिमाचल में सरकार बनाने की तैयारी में जुट चुकी है। मुख्यमंत्री कौन होगा इसको लेकर मंथन भी चल रहा है। हालांकि दो नाम काफी चर्चाओं में हैं, जिसमें एक प्रतिभा सिंह का नाम है और दूसरा नाम जो सबसे चर्चा में है वह पार्टी के पूर्व प्रमुख सुखविंदर सिंह सुक्खू का नाम चर्चाओं में है। हालांकि Congress विधायक दल के निवर्तमान नेता मुकेश अग्निहोत्री भी लाइन में हैं, लेकिन मुख्यमंत्री पद के दावेदार में सबसे ऊपर सुखविंदर सिंह सुक्खू और प्रतिभा सिंह का नाम आगे चल रहा है।